चलो चालू किया जाए। डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशंस हो गया ना तुम लोग का? डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशंस हो गया है। हेडिंग लगाना, कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशंस, ठीक है। एक चीज समझो क्या फ्लो रहेगा, ठीक है। आज तुम लोग का ट्यूसडे है, कॉलेज कौन कौन सा दिन छुट्टी है? सैटरडे संडे छुट्टी है ना? हाँ, सैटरडे कहाँ से नहीं है भैया, सैटरडे तो दशहरा है। इसी सैटरडे का बात करो, अगला तो देखा जाएगा, ठीक है। तो अभी ये सैटरडे और संडे CS1 का लगने वाला है छह छह घंटे का क्लास, ठीक है। टाइम मैं बता देता हूँ, सुबह नौ बजे एंटर करेंगे और चार बजे छुट्टी होगा। क्या कोनी मार रहे हो तुम उसको? हाँ ठीक है, नौ बजे एंटर करेंगे और चार बजे छुट्टी होगा। अपने क्लास को तीन फेज में करेंगे, एक शॉर्ट ब्रेक रहेगा दो घंटा बाद, फिर एक लंच ब्रेक रहेगा थर्टी मिनट्स का, ठीक है। तो सैटरडे संडे CS1 का एकदम दिमाग में रखना, ठीक है। और अभी जो है Tuesday Wednesday Thursday and Friday four to eight, ठीक है। टारगेट है, मैं एक टारगेट सेट करके आया हूं, वो टारगेट कंप्लीट करना है। और एक चीज समझना, जैसे डिस्ट्रीब्यूशंस मैंने बैकअप में देखने बोला था, नहीं देखा कोई बात नहीं, बट तुम लोग अगर नहीं पढ़ाई करेगा तो एग्जाम में वो रिजल्ट नहीं आएगा, चाहे कैसे भी करो। CS1 को जितना अच्छा से पढ़ेगा उतना ही इजी CS2 बनेगा, ठीक है, उतना ही इजी CM2 बनेगा, ठीक है। एंड बहुत बेसिक पेपर है, आर Programming अगर CS1 में अच्छे से होता है तो फिर CS2 में उतना प्रॉब्लम नहीं होता है, ठीक है। तो जितना भी सारा फिजिकल क्लास है हम ले रहे हैं, सिद्धार्थ से ले रहे हैं। इसके बाद मैं वापस से आ रहा हूँ इक्कीस तारीख को। टारगेट मेरा यही है कि इक्कीस से सत्ताईस, ठीक है, तक बहुत अच्छा एक चंक मैं तुम लोग को करवा दूं, ताकि जो भी आज लाइव क्लास में बैठा है उसका अक्टूबर एंड तक एक अच्छा सिलेबस हो जाए एंड फिर उसके बाद वो खुद से भी कर सके। फिर जब मैं नवंबर में आऊंगा, मेरा टारगेट रहेगा दो बड़ा चैप्टर करवाना, जो बेजियन है और आपका जीएलएम है। मैं टारगेट लेके ही आ रहा हूं कि CS1 के स्टूडेंट्स को मेरे को बेजियन और जीएलएम करवाना है, ठीक है, ऐसा हो सकता है बेजियम में आप लोग का लाइव ऑनलाइन करवा दूं, रात में साढ़े नौ बजे जो क्लास होगा सब लोग अटेंड भी कर पाएंगे। और अभी हम लोग का इंडस्ट्री एक्सपर्ट सिद्धांत सर का क्लास चालू नहीं हुआ है, ठीक है, तो वो जो चालू होगा वो क्लास कोई मिस नहीं करेगा। वो साढ़े नौ बजे क्लास सिर्फ इसीलिए है कि सब लोग अच्छे से अटेंड कर पाए। तुम लोग जितना लाइव क्लास करेगा उतना तुम लोग का प्रोबेबिलिटी बढ़ते जाएगा पास होने का। तो लाइव क्लास कोई मिस नहीं करेगा, चाहे फिजिकल हो चाहे लाइव ऑनलाइन मोड में हो, ठीक है। एंड अपना टारगेट अपने लेके चल रहे हैं कि नवंबर एंड तक अपने को सिलेबस एक बार अच्छे से खत्म करना है, and it is possible, it is possible. Fifty days में C S one is possible, but तुम लोग को क्या अच्छे से मेहनत करना पड़ेगा उसके लिए। बहुत दिन मन करेगा आज नहीं पढ़ते हैं, ठीक है, वैसे नहीं होता है, आपको एक रूटीन फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। So you need to make some some good sacrifices, तभी जाके वो आपका अच्छा एक लाइफ होता है। अब जैसे देखो कैलकाटा में फाइव डेज का दुर्गा पूजा है, फुल सेलिब्रेशन होता है वहां पर, but I am here right. You need to take this tough calls in life. ऐसे नहीं होगा कि तुम लोग मन किया तो पढ़ा, नहीं किया तो नहीं पढ़ा, हो जाएगा देख लेंगे, नहीं। Actually that mindset is not there कि मेरे को दिसंबर तक खत्म करना है, मेरे को न, तुम लोग का माइंड में क्या अप्रैल में एग्जाम है, will see in April, no. अगर दिसंबर तक इसको अच्छे से खत्म करते हैं then we can pick one more paper, be it bigger be it smaller, why not. आज दस लोग सोचेंगे उसमें से तीन जन तो करेंगे, तीन जन करेंगे, दो जन तो पास होंगे, उन दो में बनो। तुम दो को देख के फिर और लोग अगला बार पचास लोग करेंगे, पचास लोग करेंगे, तीस लोग अटेम्प्ट करेंगे, बीस का क्लियर होगा तो दो का बीस हुआ ना। तो वो चीज करना बहुत, अब जैसे C S one C S two हमने बहुत जन को रेकमेंड किया, दस जन को किया, उसमें सात जन का हुआ, हुआ ना। तो वही बात है, तुम लोग को एक विजन लेके चलना पड़ेगा कि मेरे को कितना सिलेबस कैसे क्या करना है। नहीं समझ में आ रहा है यहाँ पर, घर में जाके दोबारा रिकॉर्डिंग देखो, नहीं समझ में आ रहा दोबारा रिकॉर्डिंग देखो, नहीं समझ में आ रहा दोबारा रिकॉर्डिंग देखो, समझ में आएगा, समझ में आएगा, हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, ठीक है। एक बार हल्का फुल्का देखा, कोई भी मोड में बैठ के देखा, खेलते कूदते उठते बैठते नहीं, प्रॉपर एक वो होना चाहिए, सेटअप होना चाहिए कि मैं अभी पढ़ रहा हूँ। ऐसे चलते फिरते देखा, चलो ठीक है ट्रैवल कर रहा है, रिवीजन के लिए देख लिया, बात अलग है, कंसंट्रेशन उतना तो नहीं बनता है ना, ठीक है। तो ये सब बेसिक बेसिक चीजें ध्यान रखो। एंड अभी ये वाला जो है हम लोग अपना बेस बना रहे हैं, इसके बाद आपका वन वीक ऑफ रहेगा, जो इवनिंग जो बैच है इसका वन वीक ऑफ रहेगा, तो उस वन वीक में ट्राई करना कि मैं जहां तक करा के जा रहा हूँ। एंड थर्टींथ को आपका एक टेस्ट भी होगा, थर्टींथ को तीन से चार आपका एक टेस्ट होगा एक घंटे का, ठीक है। ऑनलाइन और ऑफलाइन मिला के ग्यारह सौ का कैश रिवॉर्ड है, एक ही जन को मिलेगा जो अच्छा परफॉर्म करेगा। तीन बजे डॉट चालू करेंगे, चार बजे खत्म करेंगे थर्टींथ को, एंड थर्टीन टाइम रिटर्निंग, ठीक है। चलो तो let's start.
अभी ना डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन अगर आपको रिवाइज करना है, मैंने कैलकाटा में कराया है, रिसेंट में कराया है, और वो मैंने आपका 90 मिनट्स का लेक्चर होगा, वो यूट्यूब पे आया है। और एक बात मेरे को आपको बोलना है, यूट्यूब पे हमारा एक्टिव रहिए। यूट्यूब पे क्या हम लोग बहुत कंटेंट डालते हैं, तो बाहर का बच्चा तो देख के उसका मजा ले रहा है, बट मेरा घर का बच्चा ही मजा नहीं ले पा रहा है, क्योंकि तुम लोग को ऐसा है कि भैया करा देंगे, वैसा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो यूट्यूब पे एक लेक्चर डाला उसको रिविजन की तरह, तो तुमको एक्सेस फोन पे नहीं चाहिए ना, तुम जा रहे हो ऑन the way है, चलो आज हम लोग बेसिक प्रोबेबिलिटी रिवाइज कर लेते हैं भैया का लेक्चर देख के। And this time I am going to do review classes also. तो सिलेबस अगर टाइम पे खत्म होगा ना, 16 के 16 चैप्टर का रिव्यू क्लास कराऊंगा मैं और सिद्धांत सर शिवांगी मैम मिलके। तो रिव्यू क्लास का टारगेट ये है कि 30 आवर्स में कैसे पूरा सिलेबस को रिवीजन हो सकता है, उसको हम लोग पूरा करेंगे एंड उसको हम लोग ओपन सोर्स पे डालेंगे ताकि तुम लोग जाते आते भी रिवाइज कर पाओ उस चीज को, समझा। तो जितना बार डिस्ट्रीब्यूशन, जितना बार वेरिएबल्स, जितना बार बेसिक प्रोबेबिलिटी करेगा, उतना कॉन्सेप्ट खुलता है। पूरा मैट को रीड करना, ये सब तुम लोग को अच्छे से करना पड़ेगा, ठीक है। तो आइए कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन से हम लोग चालू करते हैं आज का क्लास, ठीक है। तो डिस्क्रीट में तुम लोग क्या क्या किया है बताओ मेरे को। बाइनोमियल किया होगा, ज्योमेट्रिक किया होगा, नेगेटिव बाइनोमियल किया होगा, पॉइजन किया था, और क्या क्या किया है बताओ। ठीक है, आओ। तो कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन में हम लोग सबसे पहले चालू करते हैं। हेडिंग लगाना गामा डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, गामा डिस्ट्रीब्यूशन। तो गामा डिस्ट्रीब्यूशन में, गामा डिस्ट्रीब्यूशन में सबसे पहले गामा इंटीग्रेशन का फॉर्मूला क्या था ये बताओ। Zero to infinity x to the power alpha minus one e to the power minus lambda x d x is what? Gamma alpha by lambda to the power alpha, alpha minus one का factorial by lambda to the power alpha, यही होता है ना, ठीक है। अब इसमें देखो ध्यान दो, मेरे को एक पीडीएफ बनाना है, तो पीडीएफ का अगर इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा, वन। तो मैं क्या कर रहा हूं, lambda to the power alpha by gamma alpha दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर रहा हूं। इसको मल्टीप्लाई करने का रीजन क्या है, ताकि मेरा जो आरएचएस है, आरएचएस जो है राइट हैंड साइड है उसमें वन आ जाए, ठीक है। और एलएचएस में क्या आ जाएगा, जीरो टू इंफिनिटी, क्योंकि डीएक्स है ना, तो इंटीग्रेशन तो एक्स का है, तो lambda to the power alpha by gamma alpha रहे नहीं रहे उससे क्या फर्क पड़ता है। So into x to the power alpha minus one e to the power minus lambda x dx is what, one, समझा। And integration of what is one, integration of what is one, PDF. तो गामा डिस्ट्रीब्यूशन का जो पीडीएफ बनता है वो बनता है lambda to the power alpha by gamma alpha x to the power alpha minus one e to the power minus lambda x, x is greater than zero, समझा? हाँ कॉपी कर लो।
टेबल बुक में गामा डिस्ट्रीब्यूशन में जाना, इसका मीन निकलेगा अल्फा बाय लैम्डा, वेरिएंस निकलेगा अल्फा बाय लैम्डा स्क्वायर, ठीक है। टेबल बुक का पूरा प्रॉपर यूज करना है। Sir please scroll up, yes दिया, श्योर। मैं सच बता रहा हूँ, जो भी हम लोग का गाइडेंस को फॉलो कर रहा है, चाहे वो कैलकाटा वाला आफ्टरनून बैच में करे चाहे ये वाला में करे, नवंबर एंड तक पूरा अच्छे से खत्म करा दूंगा, ठीक है। एंड सेम का डेट्स आ गया क्या? कब होगा, दिसंबर ना जनवरी? कॉलेजेस का अलग अलग होता है कि सेम होता है सब, चाहे नॉर्थ कैंपस हो चाहे साउथ कैंपस हो? तो first January sure shot all semesters खत्म, ठीक है। हाँ तो आपका दिसंबर वैसे भी क्लास नहीं है आप लोग के बैच में, और जनवरी में ट्वेंटी डेज ऑनलाइन चलेगा, and then I will be back on January last week, ठीक है। फिर जब मैं आऊँगा I will be here for three weeks, and उस समय हम लोग पूरा सारा जो रिवीजन है, रिव्यू क्लास है, पूरा प्रॉपर खत्म करेंगे। तो बट आपका टारगेट ये है कि बीस दिन में पूरा रिवाइज करके डाउट्स रेडी रखना है, क्योंकि देखो मेरे पास है पूरा दिन, but I can't keep class before four P M, that's a problem, ठीक है। And I need to give some preference to you all as well, because बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं those are requesting मी कि सर आप क्लास छह बजे से रखिए, ठीक है। तो थोड़ा उनको भी मेरे को देखना पड़ेगा, तो that time I will keep some of the classes at six P M as well, ठीक है। दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे क्लास को, ठीक है। चलो ये अपना पीडीएफ निकला। अब अपने काम करते एक चीज ट्राई करते हैं। देखो मैं आपको एक वे दिखा सकता हूं, जैसे एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स मैं यहाँ पर चालू करता हूँ, ठीक है। तो जीरो से infinity x into lambda to the power alpha by gamma alpha x to the power alpha minus one e to the power minus lambda x d x, correct है। क्या कर सकते हैं अब अपने, lambda to the power alpha by gamma alpha आ जाएगा बाहर, जीरो से infinity x to the power alpha plus one minus one. समझ में आया नहीं सबको, ठीक है। E to the power minus lambda x d x. तो again gamma integration, gamma integration alpha के जगह में क्या है जल्दी बताइए, और लैम्डा के जगह में क्या है, लैम्डा। तो अब क्या होगा, गामा Gamma alpha plus one by lambda to the power alpha plus one. Solve कर लीजिए, क्या आंसर आ रहा है बताइए। सिमिलरली ये हो गया। अब वेरिएंस निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा जल्दी बताओ। वेरिएंस निकालने के लिए क्या चाहिए होगा? एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर वो निकालेंगे, and expectation of x square minus expectation of x का होल स्क्वायर, ठीक है। वो घर का काम है, वो घर पे काम करना है, ठीक है। अभी ये वाला करना है, कॉपी करिए इसको। एक बेसिक प्रोबेबिलिटी का वर्कशीट होगा, ड्राइव पे डैशबोर्ड पे दिया हुआ है, ठीक है। वो आज घर पे जाके पूरा सॉल्व करेगा। कुछ कुछ सम्स मैं करा दे रहा हूँ, घर पे जाके पूरा उसको सॉल्व करेगा, ठीक है। थर्टींथ के पहले पहले इसको पूरा सॉल्व करके डाउट्स पूछेगा, क्योंकि कल का टॉपिक होगा जनरेटिंग फंक्शंस। आज डिस्ट्रीब्यूशंस मैं करा रहा हूँ, सिद्धांत सर अगर फ्री हो जाएंगे तो वो भी आपको पेपर भी कराएंगे, ठीक है। पेपर ए पेपर भी साइड बाय साइड चलना चाहिए, ठीक है। जो I F O से दे रहा है वो टाइपिंग पे करेगा धीरे धीरे करके। नेक्स्ट ट्वेंटी फर्स्ट से कॉपी में अलाउड नहीं है, वो लोग को टाइपिंग पे ही करना है। जो आई आई से दे रहा है वो पेन और पेपर पे कर सकता है। डायनामिक बनना पड़ेगा, डायनामिक बनना पड़ेगा, स्टैटिक होने से नहीं होगा। चेंज को अडेप्ट करना पड़ेगा। The only thing constant is change, ये बात याद रखना। क्या आएगा इसका? अल्फा बाय लैम्डा आएगा, चेक करो तो। Lambda to the power alpha by gamma alpha into gamma alpha plus one by lambda to the power alpha plus one, है ना। तो क्या आएगा? अल्फा बाय लैम्डा ही आएगा, क्योंकि gamma alpha plus one is what? Gamma, gamma alpha plus one is what? Alpha का फैक्टोरियल, और नीचे में आएगा अल्फा माइनस वन का फैक्टोरियल, ठीक है। तो alpha factorial is what? Alpha into alpha minus one का फैक्टोरियल। तो अल्फा माइनस वन का factorial and alpha minus one का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा? कट। क्लियर है? गामा डिस्ट्रीब्यूशन क्लियर है? हाँ, यस और नो? कॉपी कर लीजिए इसको। तो लोग चैट बॉक्स में बताएंगे क्लियर है कि नहीं है। राघव क्या डाउट हुआ? माइक ऑन करके पूछो। हुआ? आस्था हुआ? ठीक है, ध्यान देना। तो इस पे होमवर्क दे रहा हूं, expectation of x square and variance of x, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, गामा, गामा जो है ना, गामा में प्रोबेबिलिटी कैसे निकलेगा ध्यान देना, ठीक है। गामा में प्रोबेबिलिटी कैसे निकलेगा अब इस पे ध्यान देते हैं। अब जैसे मान लो तुम्हारा आ, एफ एक्स दिया हुआ है thirty two x square e to the power minus four x, x is greater than zero, ठीक है। एंड तुमको निकालना है probability x is greater than one, तो जहाँ से जहाँ तक बोलेगा वहाँ से वहाँ तक अपने को करना है इंटीग्रेट। तो तुम करेगा one to infinity thirty two x square e to the power minus four x d x, right. अब इसमें बाई पार्ट्स लगाना पड़ेगा। यही सोचो x to the power nine होगा टेन होगा तो क्या करेगा, अब तो गामा इंटीग्रेशन भी नहीं लगेगा। गामा इंटीग्रेशन क्यों नहीं लगेगा? एक सेकंड तुम बताओ, गामा इंटीग्रेशन क्यों नहीं लगेगा, क्यों नहीं बता पाएगा तुम बताओ, क्यों नहीं पढ़ाई किया तुम हमको ये बताओ। क्लास तो बाद में लेंगे, पहले तुम लोगों का खबर ले लेते हैं। कैसे नहीं आया कोई हालत में, तो फिर तुम नींद में देखा है इसका मतलब, या फिर फुटबॉल खेलते खेलते देखा है। तो गामा इंटीग्रेशन नहीं आया मतलब ऐसा हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल है। अभी तुम्हारे लिए बता रहा हूँ गामा इंटीग्रेशन क्या होता है। जीरो से infinity x to the power alpha minus one e to the power minus lambda x d x, अगर इस फॉर्म में होगा तो gamma alpha by lambda to the power alpha. खाली विजन होने से नहीं होगा, रिवीजन करना पड़ेगा। रिवीजन, रिवीजन मतलब क्या, खाली आगे आगे पढ़ते जाएगा बेवकूफ की तरह तो नालायक हो जाएगा। तुमको हर जो पढ़ा दस वीडियो देखा उसको रिवाइज करना पड़ेगा, फिर दस वीडियो देखा उसको रिवाइज करना पड़ेगा, सम्स बनाना पड़ेगा, फिर आगे बढ़ो। खाली ऐसे पागल की तरह आगे बढ़ने से कुछ नहीं होगा, दोबारा से पूरा वापस से करना पड़ेगा। क्लास कॉपी अलग बनाओ, होमवर्क कॉपी अलग बनाओ, तो क्लास कॉपी बार बार रिवाइज कर पाएगा, तब तुमको दिमाग में बैठेगा गामा इंटीग्रेशन ही होता है, ठीक है। अब बेसिकली यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पर गामा इंटीग्रेशन हम लोग लगा नहीं सकते हैं, यहाँ पर हम लोग गामा इंटीग्रेशन लगा नहीं सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वन से इन्फिनिटी है और गामा इंटीग्रेशन में क्या था, जीरो से इन्फिनिटी था, तो इसीलिए बाय पार्ट्स बार बार नहीं लगाना पड़े बोल के गामा में जब भी प्रोबेबिलिटी निकालने बोलेगा हम लोग उसको काई स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है, हम लोग उसको काई स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। लिखो नोट में, लिखो नोट में लिखो, we will never calculate probability, we will never calculate probability, we will never calculate probability for gamma integration, sorry, we will never calculate probability for gamma distribution, we will never calculate probability for gamma distribution by integration, we will never calculate probability, क्या लिखा है रिपीट करना ना please, we will never calculate probability for gamma distribution by integration, instead, instead we will always convert it, instead we will always convert it to a P, uh, instead we will always convert it to a chi-square distribution. I am repeating it again, actually अभी बना रहा हूं ना इसीलिए। We will never calculate probabilities in case of gamma distribution by integration. इसका मतलब क्या है हिंदी में कि गामा डिस्ट्रीब्यूशन के केस में कभी भी प्रोबेबिलिटीज इंटीग्रेशन से नहीं निकालेंगे, ठीक है। इंस्टेड क्या करना है, we will convert it to a chi square distribution instead. अरे तुम लिख, क्या लिखा पढ़ो, instead we will always convert it to a chi square distribution, ठीक है। अब ध्यान देना, अगर x फॉलो करता है गामा अल्फा कॉमा लैम्डा, ये दो पैरामीटर्स है, ठीक है, तो two lambda x will follow chi square two alpha, ठीक है, two lambda x will follow chi square two alpha, ठीक है। ये कन्वर्जन का रूल है। काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन का प्रॉब्लम क्या है पता है, मैंने काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन में क्यों कन्वर्ट करते हैं, क्योंकि इससे ना इसका प्रोबेबिलिटी पॉइंट्स और परसेंटेज पॉइंट्स दिया हुआ है, ठीक है। एक बार टेबल बुक का पेज नंबर 169 170 में जाना, देखो मैं तुमको दिखाता हूँ, 169 170 में जाओ, ये देखो नॉर्मल का दिया होगा, राइट, फिर पेज पलटाओ, फिर टी आ जाएगा, देखो राइट में देखो टी आ जाएगा, फिर आगे पेज पलटाओ, ये एक सेकंड, एक सेकंड, थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा शायद, आ, 160, 161 में आओ, सॉरी 160, 161 में आओ, तो 160, 161 में किसका दिया हुआ है ध्यान देना, नॉर्मल का दिया हुआ है, 162 में भी नॉर्मल का दिया होगा, फिर टी का दिया हुआ है, फिर आ गया और देखो ये काई स्क्वायर का दिया हुआ है। देखो दो टाइप का पॉइंट्स होता है, ध्यान देना, इधर ध्यान दो सब लोग। एक होता है तुम्हारा जैसे chi square is positively skewed, तो ऐसा बनता है, ठीक है। एक होता है पहले का, इसको हम लोग बोलते हैं प्रोबेबिलिटी पॉइंट्स। प्रोबेबिलिटी पॉइंट्स का मतलब होता है लेस देन इक्वल टू का प्रोबेबिलिटी, ठीक है। और एक होता है परसेंटेज पॉइंट्स, तो परसेंटेज पॉइंट्स का मतलब होता है ऐसा ग्रेटर देन प्रोबेबिलिटी, ठीक है, greater than probability. Probability points का मतलब होता है less than equal to probabilities, and percentage points का मतलब होता है ग्रेटर देन प्रोबेबिलिटी, ठीक है। अब जैसे अपने को निकालने क्या बोला है बताओ। अब जैसे मान लो x अगर फॉलो कर रहा है गामा फॉर एग्जांपल 3 कॉमा 4, ठीक है, तो क्या होगा बताओ, 2 बोलो Two into four x, two lambda x will follow chi square what? Six. Two into alpha, alpha is ये अल्फा और ये लैम्डा है ना, ये अल्फा और ये लैम्डा है, ठीक है। गामा डिस्ट्रीब्यूशन का पीडीएफ क्या था, ध्यान दो। गामा डिस्ट्रीब्यूशन का पीडीएफ अपन क्या बनाए थे, ये बनाए थे ना, x to the power alpha minus one, x to the power alpha minus one. तो तुम एक काम करो, इसका पीडीएफ देखो तो यही आ रहा है क्या, इसका पीडीएफ बना के देखो तो क्या आ रहा है, एफएक्स बनाओ, एफएक्स बनाओ, देखो क्या आ रहा है बताओ तो। एफएक्स बनाओ, कैसे बनाएँगे एफएक्स, जल्दी बोलो। अगर थ्री कॉमा फोर है तो कैसे बनाएँगे, जल्दी बताओ। स्टार्टिंग में भी तो कुछ है। Four to the power three by gamma three into x to the power two e to the power minus four x, तो क्या आ रहा है, thirty two x square e to the power minus four x आ रहा है ना। तो यही तो मैंने एग्जांपल में लिया है। तो इस केस में मेरा अल्फा क्या है, थ्री, और लैम्डा क्या है, फोर। तो अगर ये है तो अपना काई स्क्वायर का कन्वर्जन क्या बनेगा, eight x follows what, chi square six, माने eight x will follow what, chi square distribution with degrees of freedom six. Degrees of freedom का मतलब क्या होता है, कितना वैल्यूज हम लोग फ्रीली ले सकते हैं। डिग्रीज ऑफ फ्रीडम का मतलब क्या होता है, कितना वैल्यूज हम लोग फ्रीली ले सकते हैं, ठीक है। अब काई स्क्वायर सिक्स में ध्यान दीजिएगा, काई स्क्वायर सिक्स में ध्यान दीजिएगा, eight x follows chi square six है, निकालना क्या है, probability x is greater than one. पहले मैं दोनों तरफ एट से मल्टीप्लाई करूँगा, तो probability eight x will be greter than eight, या फिर probability chi square six will be greter than eight, या फिर one minus probability chi square six will be less than equal to eight. अब आप लोग काई स्क्वायर का प्रोबेबिलिटी पॉइंट्स में जाइए, टेबल बुक का कितना नंबर पेज में बताइए तो 164 में जाइएगा, 164, 165 में जाइएगा, वहाँ पर सिक्स डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में जाइए, सिक्स डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में जाके एट वाला वैल्यू देख के बताइए कितना आ रहा है। सिक्स डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में जाके एट वाला वैल्यू देख के बताइए कितना आ रहा है। सेवन सिक्स वन नाइन आ रहा है, तो one minus this is how much, one minus this is how much. सब लोग कैलकुलेटर में कैलकुलेट करिए फटाफट से। तो कितना इजी हो गया, इंटीग्रेट भी नहीं करना पड़ा अपने को। क्लियर है? हाँ, अपने को इंटीग्रेट भी नहीं करना पड़ा, ठीक है। क्या आ रहा है बताओ, point two three eight one, ठीक है ना। सबको क्लियर हो गया ये? हाँ बोलो, <clears throat> वापस से रिपीट कर दे रहा हूं, ध्यान देना। कभी भी अगर गामा डिस्ट्रीब्यूशन में प्रोबेबिलिटी निकालने बोलेगा तो इंटीग्रेशन मेथड से नहीं करेंगे, टीडीएस है, क्लमजी है, टाइम कंज्यूमिंग है, बहुत बार होगा भी नहीं। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, उसको काई स्क्वायर में कन्वर्ट करते हैं और फिर हम लोग उसका प्रोबेबिलिटी निकालते हैं, ठीक है। एक और चीज लिख लो, ये सब सब कॉपी किया, कॉपी करो उसको, ये वाला कॉपी किया, ये वाला, ये वाला कॉपी हो गया, हाँ यहां से करना है ना, करो।
ये वाला जो है इसको हम लोग बोलते हैं प्रोबेबिलिटी पॉइंट्स, ठीक है, और इसको हम लोग बोलते हैं परसेंटेज पॉइंट्स। पर प्रोबेबिलिटी पॉइंट्स मतलब बेटा less than equal to probability नाम दिया है। टेबल बुक के ऊपर में देखो आपका ग्राफ बनाया हुआ है। जब आपका ऐसा तरफ में एरिया शेडेड है मतलब कम वाला, देखो एक कम वाला में होगा और आप आगे बढ़ाओ, पेज आगे बढ़ाओ, देखो आपको दिखेगा। देखो राइट तरफ का एरिया भी शेडेड होगा, कभी राइट तरफ का होगा कभी लेफ्ट तरफ का होगा। तो लेफ्ट तरफ का है मतलब क्या है, probability points less than equal to probabilities, ठीक है। ये वाला yes
Sir, can you please show the previous page?
yes sure no problem Moksha.
Sir table कैसे रीड करेंगे?
टेबल बुक का कौन सा नंबर पेज में है?
One sixty five.
हाँ 165 में जाओ, देखो ऊपर में दिया होगा डिग्रीज ऑफ फ्रीडम,
ओके.
उसमें 6 में जाओ और 8 वाला कॉलम में देखो, 6 में जाके 8 वाला कॉलम में देखो, मिला?
Yes sir.
हम्म, ऐसा दिया होगा, देखो काई स्क्वायर न्यू देता है ऐसा, ये सिंबल दिया होगा। डिग्रीज ऑफ फ्रीडम का मतलब क्या होता है ध्यान देना। ये कॉपी हो गया, ये वाला पूरा, ये लो हो गया पूरा कॉपी। अब जैसे देखो मान लो ए है, बी है और सी है, ठीक है, तीन जन है, मेरे को टोटल 500 रुपए डिस्ट्रीब्यूट करना है। ए को दिया 100 रुपया, बी को दिया 200 रुपया, तो सी को कितना मिलेगा? सी को कितना मिलेगा बताइए? सी को 200 मिलेगा ना। तो डिग्रीज ऑफ फ्रीडम कितना हुआ, कितना वैल्यूज फ्रीली ले सकते हैं? दो। अरे तीन जन है लेकिन वैल्यूज कितना फ्रीली ले सकते हैं? दो ना, that is degrees of freedom. माने हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कितना वैल्यूज फ्रीली ले सकता है, ठीक है। कॉपी हो गया?
Sir एक बार ऊपर दिखा दीजिए।
हाँ ऊपर कर दे रहे हैं, ये वाला किससे ऊपर?
यही वाला।
ठीक है, हो गया। अब जैसे एक और क्वेश्चन देखो, जैसे मान लो अल्फा अपने को दिया हुआ है टू और लैम्डा अपने को दिया हुआ है थ्री, अपने को निकालना है probability x is greater than four. ठीक है, तो सबसे पहले एफ एक्स क्या होगा ये बताओ, एफ एक्स क्या होगा बताओ, three square by gamma two x e to the power minus three x, तो कितना आ रहा है nine x e to the power minus three x. निकालने क्या बोल रहा है, probability x is greater than four, है ना। तो अब अगर इसको काई स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, six x follows chi square with degrees of freedom four, तो दोनों तरफ सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, six x is greter than what, twenty four, या फिर अपने इसको क्या बोल सकते हैं, probability chi square four is greter than what, twenty four, है ना। तो क्या हो जाएगा, probability sorry one minus probability chi square four is less than equal to twenty four. Four degrees of freedom में जाके ट्वेंटी फोर वाला वैल्यू देख के बताइए कितना आ रहा है, पॉइंट नाइन नाइन, तो one minus zero point nine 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 which is zero point triple zero one आ रहा है कि चार जीरो वन आ रहा है, चेक करो। ठीक है, कॉपी कर लीजिए इसको। अब सिंपल लग रहा है, टेबल बुक में जहां काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है ना, देखो वहां पर उसका डेफिनेशन दिया हुआ है, chi square distribution is same as gamma distribution, chi square distribution is same as gamma distribution with parameters v by two comma half. इसको कॉपी करो, फिर मैं लिखवा दे रहा हूं।
अभी जितना यहाँ काम करना है उतना ही घर पे भी काम करना है। ध्यान देना, काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन कौन सा पेज पे दिया हुआ है? कॉपी हो गया क्या तुम लोग का कि बाकी है? देखो नोट में लिखो, काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन कौन सा वाला में दिया हुआ है? पेज नंबर ट्वेल्व में आओ टेबल बुक का, ध्यान देना, ध्यान देना, ध्यान दीजिएगा सब लोग। सुनो, अपने को ना इंटरलिंकिंग समझना होगा एक बार। अगर इंटरलिंकिंग जो बेसिक बेसिक इंटरलिंकिंग अगर वो रिवाइज कराएँ तो अभी तक जो भी अपने किए हैं, सबसे पहले तुम लोग चालू किया होगा ज्योमेट्रिक से। ज्योमेट्रिक क्या होता है? फर्स्ट सक्सेस, ठीक है। अब geometric is a special type of negative binomial. अब नेगेटिव बाइनोमियल भी दो है, एक्स का रेंज देके समझना पड़ेगा टाइप वन है कि टाइप टू है। एक में एक्स का रेंज चालू हो रहा है जीरो वन टू से, जब जीरो का बात कर रहे हैं तो मतलब क्या बात कर रहे हैं अपन, फेलियर्स का बात कर रहे हैं। सक्सेस के पहले का फेलियर्स को बात करेंगे तो जब एक्स का रेंज जीरो से चालू हो रहा है वो वाला टेबल में देख के बताओ तो कौन सा वाला नेगेटिव बाइनोमियल में जीरो से चालू हो रहा है, टाइप वन ना टाइप टू? कौन सा वाला में जीरो से चालू हो रहा है? हाँ, टाइप टू में एक्स का रेंज क्या दिया हुआ है, जीरो से चालू हो रहा है। सो टाइप टू में टेबल बुक में बगल, अच्छा यहाँ पर इसमें मत लिख देना, टाइप टू में क्या है, टाइप टू में क्या है बताओ। फिर टाइप टू क्या हुआ, जब जीरो से चालू हो रहा है इसका मतलब क्या है, अपने को फेलियर्स को मॉडल करना है। Because अगर पहला बार ट्राई किए लाइफ में और पहला ही बार में सक्सेस आ गया तो मेरे को फेलियर तो अभी तक आया ही नहीं ना। तो number of failures can be zero one two, right. But success, अगर नंबर ऑफ सक्सेस को मॉडल करना है तो एटलीस्ट कैसे होगा, अपने को एक ट्राई तो करना पड़ेगा ना। बेसिकली अपना क्या बात कर रहे हैं, कितना सक्सेस का बात कर रहे हैं, फर्स्ट सक्सेस का बात कर रहे हैं, सेकंड सक्सेस का बात कर रहे हैं, थर्ड। तो एक्सिस के से जब चालू हो रहे हैं ना तो नंबर ऑफ सक्सेस को मॉडल कर रहे हैं। तो नंबर ऑफ सक्सेस वाला में कौन सा वाला है, टाइप वन या टाइप टू? टाइप वन। तो नेगेटिव, सॉरी, आपने जब ज्योमेट्रिक करते हैं तो ज्योमेट्रिक में अपने क्या बोलते हैं, फर्स्ट सक्सेस। तो फर्स्ट सक्सेस का मतलब क्या है, के is equal to one.
अपने नंबर ऑफ सक्सेस को मॉडल कर रहे हैं ना नेगेटिव बाइनोमियल से, एक पर्टिकुलर ट्रायल पे एक particular number of success. Geometric में बोले थे फर्स्ट सक्सेस, तो देखो ज्योमेट्रिक में क्या लिखा हुआ है, geometric is a special case of negative binomial. Geometric is a special case of negative binomial. कौन सा वाला नेगेटिव बाइनोमियल, टाइप वन या टाइप टू? तो बताओ क्या लिखा हुआ है। हाँ तो तुम ये बताओ ना किसमें के से चालू हो रहा है। मैंने समझा, जीरो वाला में क्या मॉडल कर रहा है, फेलियर्स। सक्सेस वाला वो होगा जिसमें के से चालू हो रहा है, के के जगह में वन डालना है, ठीक है। तो कौन सा है वो, टाइप वन है कि टाइप टू है? टाइप वन है। तो geometric is a special case of negative binomial type one, क्योंकि टाइप टू में क्या रेंज है, जीरो वन टू ऐसे हो रहा है, तो वो फेलियर्स को मॉडल करता है। तो ज्योमेट्रिक का इसका समझ में आया। उसके बाद में अपने किए होंगे बाइनोमियल, इतना में इतना सक्सेस, वहां पर ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं है। नेगेटिव बाइनोमियल जब घुसे तो क्या बोले, एक पर्टिकुलर ट्रायल पे एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ सक्सेस चाहिए, ठीक है। उसके बाद में अपने आए होंगे हाइपर ज्योमेट्रिक में। हाइपर ज्योमेट्रिक का मतलब क्या है, एक दो टाइप का चीज होता है, एक होता है विथ रिप्लेसमेंट, एक होता है विदाउट रिप्लेसमेंट। विथ रिप्लेसमेंट का मतलब क्या है, probability will not change, that is binomial, ठीक है। विदाउट रिप्लेसमेंट अपने इसमें ट्रक्स वाला एग्जांपल में किए थे कि भाई अगर मान लो कोई भी चीज इंस्पेक्शन का बात हो रहा है, इंस्पेक्शन का, ठीक है। अभी जैसे यहाँ पर बीस लोग बैठा हुआ है, ठीक है, हम पूछे मैथ्स में कितना आया, यहाँ पर मान लो फॉर एग्जाम्पल क्लास का काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन तो बाद में कराएंगे। अब जैसे मान लो क्लास में बीस लोग बैठा हुआ है, ठीक है, इसमें आठ लोग का मैथ्स में नाइनटी प्लस है, बारह लोग का मैथ्स में बिलो नाइनटी है, नाइनटी एंड अबव समझ लो और बिलो नाइनटी समझ लो, ठीक है, ऐसे है। तो मैं पहले वाले को पूछा कितना आया मैथ्स में, कितना आया मैथ्स में बताओ, नाइनटी प्लस आया ना मैथ्स में। तो बेसिकली अब चीज समझो, अब अगर मैं दूसरे से पूछूंगा तो प्रोबेबिलिटी तो चेंज हो गया ना। मैं उनको बोला आप क्लास के बाहर जाके खड़े हो जाओ, तो अब क्लास में कितने बच गए, उन्नीस, नाइनटी प्लस वाले कितने बच गए, सात। एक जन को अगर हटाएंगे तो यहाँ उन्नीस बच गए, यहाँ सात बच गए, यहाँ बारह बच गए। तो जो प्रोबेबिलिटी पहले एट बाई ट्वेंटी था अभी कितना हो गया, सेवन बाई नाइनटीन, और जो प्रोबेबिलिटी पहले ट्वेल्व बाई ट्वेंटी था अभी कितना हो गया। This is what without replacement. मतलब समझा, अगर मैं बोलूं कि भाई मैंने आंख बंद करके पूछा, फिर मैंने बोला आप लोग मिक्स हो जाइए, फिर दोबारा, तो उसके जैसे रैंडम शफलिंग जो होता है कार्ड्स के डेक में क्या होता है, बहुत बार क्या होता है, पत्ता उठाए देखे वापस रख दिए, शफल कर दिए, तो probability is not changing, right. लेकिन ये पत्ता उठाए देखा साइड में रख दिया, तो प्रोबेबिलिटी will change. तो चेंज जब होगा probability, that is what hypergeometric, hypergeometric. और उसी को हाइपरज्योमेट्रिक को अपने बाइनोमियल से क्या कर सकते हैं, अप्रोक्सीमेट। जब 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 तुम्हारा क्या होगा, नंबर्स बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो तुम हाइपरज्योमेट्रिक को बाइनोमियल से अप्रोक्सीमेट कर सकता है, समझा। उसके बाद अपने क्या पढ़े थे, पॉइजन पढ़े थे। तो पॉइजन का मतलब क्या है, अराइवल रेट, मीन, एवरेज। तो पॉइजन जो है वो बहुत यूजफुल है, क्योंकि पॉइजन का पूरा प्रोबेबिलिटी अपने को पीछे दिया हुआ है, क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटीज अपने को पॉइजन का दिया हुआ है टेबल बुक के पीछे। बाइनोमियल को अपने पॉइजन से अप्रोक्सीमेट करते हुए n is very large and p is very small. Binomial का दो पैरामीटर क्या क्या, n और p, n और p, समझा। तो ये इंटरलिंकिंग समझना होगा, और इंटरलिंकिंग दिया हुआ है, देखो मेरे को तो टेबल बुक में बताता हूँ।
टेबल बुक का एक पेज में देखो सारा इंटरलिंकिंग दिया हुआ है, मैं बताता हूँ कहाँ पर दिया हुआ है। सारा डिस्ट्रीब्यूशन शायद जहाँ खत्म हो रहा है वहां दिया हुआ है अपने को ये इंटरलिंकिंग। कितना में दिया हुआ है? हाँ ये देखो, ये जो है ना, ये अपने को पूरा बढ़िया से स्टडी करना होगा। अब तुम यहाँ पर देखिएगा ना, गामा से काई स्क्वायर, समझा, ऐसे करके ये relationship between statistical distribution very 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 important for you all, ठीक है। अब जैसे देखो अभी अपने काई स्क्वायर पढ़ रहे हैं ना, तो काई स्क्वायर में आओ, काई स्क्वायर में आ जाओ, तो chi square is same as gamma. लिखो बेटा, टेबल बुक का पेज नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी पे ही है, ट्वेंटी पे ही है, टेबल बुक का पेज नंबर ट्वेंटी पे ही है, रिलेशनशिप्स बिटवीन स्टैटिस्टिकल डिस्ट्रीब्यूशंस। अब जैसे काई स्क्वायर में मतलब क्या है, this is the same as gamma, chi square with degrees of freedom v is same as gamma with parameters v by two comma half, समझा। और ये वाला गामा का एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स क्या होता है, v by two comma half alpha by lambda, alpha by lambda ना, अल्फा ये है, लैम्डा ये है, ठीक है। तो क्या आ रहा है, v आ रहा है, हाँ। तो एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स अगर ये आ रहा है, इसका मतलब क्या है, expectation of chi square v, expectation of chi square v is what, v. And ये अगर अपने इसका वेरिएंस ऑफ एक्स निकालेंगे तो क्या आएगा, अल्फा बाय लैम्डा का square which is what, two v. तो variance of chi square v is what, two v, समझा। Chi square v, chi square with degrees of freedom v का एक्सपेक्टेशन क्या होगा, v, and variance क्या होगा, टू we, समझ गया। Chi square is same as gamma with parameters v by two comma half. Chi square is same as gamma with parameters v by two comma half. Is it clear to all of you? कोई भी कंफ्यूजन है तो मेरे को बोलो प्लीज, ठीक है सबको? हाँ, आज घर में जाके पूरा डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ के आएगा, कल करेंगे जनरेटिंग्स, एक दिन करेंगे जॉइंट, एक दिन करेंगे कंडीशनल, ठीक है, एक दिन करेंगे सैम्पलिंग और एक दिन करेंगे सीएलटी, ठीक है। मैं बोला chi square is same as gamma with parameters v by two comma half, फिर मीन निकाला है, गामा का मीन क्या है, अल्फा बाय लैम्डा, वेरिएंस क्या है, अल्फा बाय लैम्डा स्क्वायर, ठीक है। हाँ बोलो, ठीक है। अभी एक और देखो, गामा में क्या है ना, गामा, गामा में बहुत सारे टाइप का कर्व्स बन सकता है, ठीक है। अब गामा का स्पेशल केस करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट हेडिंग लगाना, ये समझ आया ना सबको। इसके बाद नेक्स्ट हेडिंग लगाना, नेक्स्ट हेडिंग लगाना, एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन।
लिखना, it is a special case of gamma alpha is equal to one. इसीलिए हम लोग बोलते हैं x follows exponential lambda. इसका जो एफ एक्स होता है, जो अपना गामा था ना, तुम उसमें अल्फा के जगह में अगर वन डालेगा ना तो क्या आएगा देख लो, lambda e to the power minus lambda x, x is greater than zero. और इसका जब तुम कैपिटल एफ एक्स निकालेगा ना तो वो आएगा इंटीग्रेशन जीरो से x lambda e to the power minus lambda s d s. जब रैंडम वेरिएबल का क्लास किए थे ना, मैंने इसी का इंटीग्रेशन करवा के दिखाया था, इंटीग्रेशन स्टार्ट टू एक्स, और जब लिमिट्स में एक्स रहेगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा एस। तो यहाँ पर मैंने क्या कर सकते हैं, lambda e to the power minus lambda s by minus lambda, यहाँ पर आएगा zero to x, lambda lambda cut, yes और no, lambda lambda cut, तो माइनस में आएगा e to the power minus lambda x minus one, तो this is one minus e to the power minus lambda x. This is what probability capital X is less than equal to small x. यही जब निकालेंगे probability x is greater than x तो क्या आएगा e to the power minus lambda x. Clear है? गामा का मीन क्या होता है अल्फा बाय लैम्डा, एक्सपोनेंशियल का मीन क्या हो जाएगा वन बाय लैम्डा, एक्सपोनेंशियल का वेरिएंस क्या हो जाएगा वन बाय लैम्डा स्क्वायर। ठीक है, कॉपी करिए इसको। ठीक है, किसको स्क्रॉल अप बोल रहा है मतलब, और कितना ऊपर दिया, प्लीज माइक ऑन करिए, हो गया। ठीक है, अब एक्सपोनेंशियल में नोट लिख लो, इसको पहचानेंगे कैसे, इसको बोलते हैं वेटिंग टाइम डिस्ट्रीब्यूशन।
ठीक है, वेटिंग टाइम डिस्ट्रीब्यूशन ध्यान दीजिएगा। अब जैसे मान लो ये क्लासरूम में तीन बहुत सारे बल्ब्स है, ठीक है, I am a psycho, अब मैं बैठ गया हूं, एक एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं कि जब तक ये बल्ब्स बंद नहीं होंगे ना तब तक मैं बैठा रहूंगा, देखते रहूंगा, ठीक है। अब जो भी बल्ब्स, जो चाइनीज बल्ब्स होते हैं ना, उनका जो लाइफ स्पैन होता है वो ऐसा होता है। इसका मतलब क्या है, आप देखोगे बहुत सारा बल्ब्स एक सर्टेन टाइम में बंद हो जाएगा, ठीक है, लेकिन जो चल रहा है वो चल ही रहा है। अभी जैसे दिवाली आ रहा है तो राइस लाइट्स लगता है, कुछ कुछ जो राइस लाइट्स होता है आप देखो बहुत जल्दी खराब हो जाता है, लेकिन कुछ कुछ को पानी में डुबाएगा चलाएगा तो भी चलता है। That is the beauty of Chinese products. So waiting time का मतलब क्या है, पॉइजन में क्या है, अराइवल रेट। ट्राम्स आ रहे हैं, बस आ रहे हैं, ट्रक्स आ रहे हैं, मेट्रो आ रहा है, कॉल्स आ रहे हैं। अराइवल रेट is poison. अभी दो अराइवल के बीच का जो वेटिंग टाइम है, तो मेट्रो के सीढ़ी से नीचे उतर ही रहा था कि मेट्रो गुजर गया। Now you want to model कि मेरे को और कितना वेट करना पड़ेगा, तो waiting time between two arrivals is exponential. Poison से ये मापेंगे कि कितना रेट से आ रहा है, एक घंटे में, एक मिनट में, दस मिनट में कितना मेट्रो आ रहा है, एक टेलीफोन बूथ में कॉल्स किस रेट से आ रहे हैं। दो अराइवल के बीच का वेटिंग टाइम को मॉडल करेंगे एक्सपोनेंशियल से, ठीक है ना, is it clear? ठीक है, सो वेटिंग टाइम डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं इसको, ठीक है, ओके। ये ला हुआ। अब एक क्वेश्चन करेंगे इस पे। अब जैसे देख लो इसका मीन क्या हो जाएगा, फिर इसका जो मीन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वन बाय लैम्डा। इसका जो वेरिएंस हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वन बाय लैम्डा स्क्वायर। इसका मतलब expectation of x is equal to what, one by parameter which is S D of x. समझा? Mean is equal to standard deviation, yes और no? Mean is what? अरे बोलो, तुमको नींद आ रहा है तो फिर क्या हो रहा है बताओ? मन चंचल हो रहा है, किसका कॉल आ रहा है? बात करो। मम्मी का फोन कभी भी उठा सकते हैं क्लास में, ठीक है। अब जैसे मैं एक आपको सम देता हूं, एफ एक्स अपने को दे दिया है one by three e to the power minus x by three, x is greater than zero. और पता है अपने को क्या बोला है, the time in minutes between telephone calls. Language भी तो समझना पड़ेगा ना। जैसे इसमें क्या बोला है, the time in between Telephone calls, the time in between telephone calls. In between telephone calls का मतलब क्या है कि दो कॉल के बीच में, दो कॉल के बीच में तो वेटिंग टाइम हुआ ना। The time in between बोल रहा है ना, तो वेटिंग टाइम हुआ। क्लियर है? हाँ, तो ये अपने को एफ एक्स दे दिया है। पहला क्वेश्चन है अपने को मीन निकालने बोल रहे हैं, मीन वेटिंग टाइम, माने ऑन एवरेज कितना वेट करना पड़ता है। तो क्या आएगा, थ्री मिनट्स में, तो थ्री मिनट्स है ना। दूसरा अपने को बोल रहे हैं, दूसरा अपने को बोल रहे हैं probability x is greater than equal to six. इसका मतलब पता है क्या है? The probability of waiting for six और मोर मिनट्स विदाउट अ टेलीफोन कॉल। अरे वेटिंग टाइम का बात हो रहा है ना, मतलब छह या फिर उससे ज्यादा मिनट बीत जाएगा और एक भी कॉल नहीं आएगा। ठीक है, तो ग्रेटर देन का आपने क्या किए थे, e to the power minus lambda x, e to the power minus lambda x होगा ना, तो e to the power minus two होगा, six into one by three होगा। चेक करो, ठीक है। उसके बाद में अपने को बोल रहा है कि कॉल आएगा बट छह मिनट से लेके नौ मिनट के बीच में आएगा। I repeat, call आएगा छह मिनट से लेके नौ मिनट के बीच में आएगा, तो उसका अपने कैसे बनाएँगे, प्रोबेबिलिटी सिक्स एक्स नाइन, तो क्या करेंगे, F nine minus F six. बहुत सिंपल है ना। एफ नाइन का मतलब क्या है, नौ से पहले, सिक्स का मतलब क्या है, छह से पहले। तो one minus e to the power minus one by three into nine minus one minus e to the power minus one by three into six. तो this is what, e to the power minus three, e to the power minus two minus e to the power minus three. Yes, this is the correct answer. तीन डिस्ट्रीब्यूशन कराया मैंने अभी तक। पहला मैंने कराया गामा, फिर मैंने कराया काई स्क्वायर और फिर मैंने कराया एक्सपोनेंशियल। सबको समझ में आया यहाँ तक, यस और नो? ठीक है, अब आइए नेक्स्ट में आइए। Put the heading uniform distribution. Uniform distribution, Uniform distribution, uniform distribution discrete में भी किए होंगे और कंटिन्यूअस में भी किए हैं, ठीक है। यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन कंटिन्यूअस वाले का नोटेशन है x follows uniform a से b, तो फिर इसका जो एफ एक्स बनेगा वो क्या बनेगा, one by b minus a, ठीक है। इसका एक्सपेक्टेशन निकाल के देखते हैं क्या बनता है। Integration a to b x into one by b minus a d x, so x आ जाएगा बाहर, ए से b d x by a, sorry मैं क्या किया, सॉरी रियली सॉरी, यहां तक पहले कॉपी कर लो। One by b minus a बाहर, integration a to b x d x, ठीक है, one by b minus a b minus a, so this is what one ना, एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुको, एक सेकंड सॉरी। देखो मेरा बात समझना, सबसे पहले क्या हुआ, अपने हेडिंग लगाई यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन कंटिन्यूअस। अब जब अपने को ऐसा देगा ना, इसका मतलब है this is x follows uniform a to b, ठीक है। अपना एफ एक्स क्या आया, one by b minus a, expectation of x अपना क्या आ रहा है, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स में अपने क्या किए, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स में अपने क्या किए बताओ, x into f x d x a to b, तो one by b minus a constant था, पहले मैं भूल से एक्स ले लिया, ठीक है। तो अपना कांस्टेंट पार्ट क्या है, वन बाय ये वाला पार्ट अपना कांस्टेंट है, बाहर आ गया, एक्स का क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाय टू, ठीक है। तो हाफ तो ठीक है, फिर अपने वैल्यू बैठाएंगे तो b square minus a square. अभी क्या आएगा अपना यहां से बताओ, a plus b by two. तो सिमिलरली अपने नेक्स्ट में क्या निकाल लेंगे घर पे, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर और फिर वेरिएंस ऑफ एक्स। यूनिफॉर्म बहुत सिंपल है, ठीक है, इसमें कुछ कराने का नहीं है एज सच, ठीक है ना। Is this okay to all of you? बोलो हाँ या ना, ठीक है। नेक्स्ट पुट द हेडिंग, यहां तक हो गया ना। नेक्स्ट पुट द हेडिंग, चलो कॉपी हो गया सबका। Next put the heading, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ठीक है। ध्यान देना, इसका कर्व देख लो, ये ऐसा बनता है, ठीक है। बीच में आता है आपका mean is equal to median is equal to mode, ठीक है। सो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, area to the right is exactly equal to area to the left which is equal to what, 0.5, ठीक है। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का x follows normal mu comma sigma square, x follows normal mu comma sigma square, तो इसका दो पैरामीटर्स होता है, ठीक है। इसको हम लोग इन्वर्टेड यू भी बोलते हैं, ठीक है ना, बेल शेप्ड भी बोलते हैं, ठीक है। नॉर्मल में का मतलब क्या है, जो भी सारे वैल्यूज होंगे मोटा मोटी वो मीन के आसपास में लाई करेंगे। आप जितना मीन से दूर जाओगे उतना क्या होगा, वैल्यूज कम होते जाएँगे, इसलिए ऐसा ग्राफ बनाया है, ठीक है। इसको सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं। अब नॉर्मल में क्या दिक्कत है ना, नॉर्मल का वैल्यू जैसे कितना डालेंगे, इसलिए नॉर्मल को हम लोग कन्वर्ट करते हैं स्टैंडर्ड नॉर्मल में, और प्रोबेबिलिटी स्टैंडर्ड नॉर्मल का अपने को टेबल बुक में मिलेगा, ठीक है। पहले यहाँ तक कॉपी कर लो, ठीक है। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है, स्टैंडर्डाइजेशन के लिए अपने यूज करते हैं जेड। जेड क्या है, फॉलो करता है normal zero comma one, and Z का वैल्यू क्या है, x minus mu by sigma. Standardize करने के लिए अपने क्या करेंगे, मीन को करेंगे माइनस और सिग्मा वो जो स्टैंडर्ड डिविएशन है उससे डिवाइड करेंगे। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का दो पैरामीटर म्यू और सिग्मा स्क्वायर, जो कि उसका मीन और वेरिएंस भी है, ठीक है ना। कॉपी कर लो पहले यहाँ तक। हाँ हाँ मैं ऊपर कर रहा हूँ, पहले ऊपर का कॉपी कर,
सर लास्ट का जेड वाला पार्ट नहीं समझा।
अभी बताया नहीं है मैंने, बोला स्टैंडर्डाइजेशन करते हैं अपन, ठीक है। स्टैंडर्डाइजेशन करते हैं, स्टैंडर्डाइजेशन अपन करते हैं ना, वो ऐसे ही करते हैं। जेड क्या फॉलो करता है, Z is standard normal, Z follow करता है जीरो कॉमा वन, एंड स्टैंडर्डाइजेशन करेंगे कैसे, मीन को करेंगे माइनस और सिग्मा से करेंगे डिवाइड, ठीक है। अब जैसे क्या है ना, तुम टेबल बुक में आओ, टेबल बुक का पेज नंबर 160 में आओ, टेबल बुक का पेज नंबर 160 में आओ, तो टेबल बुक का पेज नंबर 160, 161 में देखो प्रोबेबिलिटी पॉइंट्स दिए हुए हैं, ये आपका स्टैंडर्ड नॉर्मल का है, ठीक है। एंड स्टार्टिंग में आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का भी पूरा पीडीएफ वगैरह मिल जाएगा और स्टैंडर्ड नॉर्मल का भी पूरा पीडीएफ वगैरह मिल जाएगा, तो उसमें हम ज्यादा स्ट्रेस आउट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ध्यान देना इधर पे, अब इधर पे ध्यान देना। अब जैसे क्या है, आपको probability for example z is less than Z is less than zero निकालना है अगर फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो क्योंकि स्टैंडर्ड नॉर्मल का मीन क्या है जीरो, तो स्टैंडर्ड नॉर्मल में बीच में जीरो आएगा। जीरो के पहले क्या है नेगेटिव वैल्यूज एंड जीरो के इधर क्या है पॉजिटिव वैल्यूज। तो देखो जीरो का वैल्यू देख के बताओ कितना है, 0.5 है, 0.5 है। अब आप मेरे को ये देख के बताओ प्रोबेबिलिटी फॉर एग्जांपल ऐसे निकालने बोलते हैं probability z is greater than 0.74, तो अपने क्या करेंगे 1 minus probability z is less than equal to 0.74। तो देख के बताओ कितना आ रहा है, 1 माइनस 0.74 का वैल्यू देख के बताइए। ये जितना भी सारा दिया हुआ है ना सारा less than equal to probabilities दिया हुआ है, कितना आ रहा है बताइए, 0.770 35, तो कितना आ रहा है बताओ, 0.22965, ठीक है, 0.22965 बोला क्या, ठीक है। अब जैसे देखो ये इसमें स्मॉल फाई में ऐसा डंडा होता है, इसको हम लोग बोलते हैं पीडीएफ, और एक होता है ऐसा कैपिटल फाई, इसका मतलब होता है सीडीएफ। अब जैसे ये जो अपने लिखे हैं ना ये वाला पार्ट को, इसको अपने ऐसे भी लिख इसको अपने ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको अपने इसको अपने ऐसे भी लिख सकते हैं, कैपिटल फाई 0.74, ठीक है।
सर थोड़ा ऊपर करना।
हाँ बेटा एक मिनट,
कर दीजिए सर नीचे।
ठीक है। अब जैसे इसमें क्या होगा ना, ध्यान देना, area to the right is exactly equal to area to the left. पहले यहां तक कॉपी कर लो आराम से, ठीक है, ध्यान देना, ये वाला हुआ। अब ध्यान दो, अब जैसे क्या है, सोचो ये अपना कर्व है स्टैंडर्ड नॉर्मल का, ठीक है, यहां पर है ए, तो यहां पर होगा माइनस ए, क्योंकि बीच में क्या है जीरो। ए से बड़ा होने का जो प्रोबेबिलिटी है माइनस ए से छोटा होने का प्रोबेबिलिटी सेम होगा, मतलब probability z is greater than a is what, probability z is less than minus a.
और एक चीज है, z is less than a is probability z is greater than minus a, समझा ना? अब जैसे मान लो तुमको बोलते हैं probability z is, uh, greater than minus 0.96 निकालने, तो इसका मतलब क्या है, तुम करेगा probability z is less than 0.96, कितना आ रहा है बताओ, 0.83147, ठीक है। टेबल बुक में जाओ, देखो स्टार्टिंग में कौन सा नंबर पेज में दिया हुआ है देख लो, नॉर्मल और स्टैंडर्ड नॉर्मल का देख लो एक बार, पीडीएफ वगैरह देख लो।
Probability of z less than 0.96 की वैल्यू किधर से है? पेज में।
ये वाला टेबल बुक का पेज नंबर 160 161 में, 160 161 में मिलेगा। और एक दिया हुआ है आपको टेबल बुक का पेज नंबर 162 में, that is the percentage points. तो परसेंटेज पॉइंट्स में क्या होता है, जैसे आप देखो 5% का वैल्यू आपको कितना दिया हुआ है, चेक करो, 1.6449 दिया हुआ है ना। इसका मतलब क्या है, अगर पहले ग्राफ से समझाऊं तो, जैसे मान लो ये 5% का वैल्यू है ना, इसका मतलब है कि probability z is greater than 1.6449 is 0.05, माने 1.6449 का वैल्यू को एक्सीड करेगा 5% प्रोबेबिलिटी के साथ में, ठीक है। यहां पर आएगा 1.6449, मतलब ये जो एरिया है this is 5%, ठीक है। माने 1.6449 का वैल्यू को एक्सीड करेगा 5% प्रोबेबिलिटी है इसका। समझ में आया तुम लोग को? बोलो, ठीक है, कोई भी दिक्कत यहां तक, कोई भी डाउट? अब एक एग्जांपल करेंगे इसमें, x follows normal 30,5 का स्क्वायर, ये अपने को दे दिया, ठीक है। अपने को निकालना है x is greater than 45, तो सबसे पहले इसको स्टैंडर्डाइज करना पड़ेगा। ये ऊपर वाला सब कॉपी हो गया क्या? हाँ, सबसे पहले इसको अपने को स्टैंडर्डाइज करना पड़ेगा। तो स्टैंडर्डाइज कैसे करेंगे, ध्यान देना।
अपने करेंगे z is greater than 45 minus thirty by five. इस तरफ में क्या किया, minus mu by sigma which is z, और इस तरफ में क्या हो गया, minus mu by sigma. So probability z is greater than what, 3। अब आप वैल्यू देख के बताइए, this is what 1 minus capital five three होगा ना, कितना आ रहा है बताइए, फाइव थ्री का वैल्यू देख के बताइए, टेबल बुक का पेज नंबर 160 161 से। हाँ कितना आ रहा है, 0.135। ऐसा कोई है क्लास में जो पिछला अटेम्प्ट एडमिशन लिया था और इस अटेम्प्ट एक्सटेंशन नहीं लिया है, हजार रुपए का पेमेंट नहीं किया है? क्योंकि ये जो क्लास चल रही है अप्रैल के लिए चल रहा है, और तुमने अगर मान लो क्लास लिया सितंबर के लिए तो अकस्मात तुम्हारा क्लास बंद हो सकता है। एक्सटेंशन ले लिया ना सब लोग, या फिर उसी अटेम्प्ट के लिए एडमिशन लिया, फॉर एग्जाम्पल अप्रैल 25 या फिर मई 25। मोस्टली सबका बंद ही हो गया होगा, 30 सितंबर लास्ट I guess. क्या चीज? अरे वो ठीक है, वो बंद हो जाएगा। वैसे मैं पूछ ले रहा हूँ, मतलब ऐसा कोई है जो अभी तक एक्सटेंशन नहीं लिया है तो प्लीज एक्सटेंशन ले लेना। इस नंबर पे कांटेक्ट करना एक्सटेंशन के लिए, eight one double zero five nine eight five four three. ठीक है, ये वाला ठीक है सबको? चलिए आइए, अब इसके बाद में ये वाला हुआ। हाँ, अब अगर मान लो अपने को ऐसा चीज का प्रोबेबिलिटी निकालने बोलता है, mod of x minus thirty is greater than five, तो इसका दो मतलब निकल के आता है, x minus thirty is greater than five, x minus thirty is less than minus five. और एक होता है mod of x minus thirty is less than five, this means minus five से फाइव के बीच में लाई करेगा।
समझ गया ना? कॉपी कर लो पहले तो इसको। तो यहाँ आएगा probability x is greater than 35, probability x is less than 25, probability z is greater than 35 minus 30 by 5, probability z is less than समझ गया ना दोनों का मतलब? ठीक है, हाँ बोलिए। ए तुम्हारा स्टैट्स वाला कैलकुलेटर कहाँ है? तो उसको यूज करो ना। नहीं नहीं नहीं, उसको यूज करो। ठीक है, एला हुआ? हाँ, तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन समझ में आया कैसे स्टैंडर्डाइज करना है, क्या करना है? एक बात याद रखना, परसेंटेज पॉइंट्स में हम लोग जाएँगे 100% से 0%, समझ गया ना? ये चीज याद रखना। इसके बाद में हेडिंग लगाना log normal distribution, log normal distribution, ठीक है। तो लॉग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। ये हुआ ना सबका। अब जैसे मान लो अगर x फॉलो करता है log normal mu comma sigma square, तो ये उसका पैरामीटर्स है म्यू और सिग्मा स्क्वायर, बट उसका मीन और वेरिएंस नहीं है। इस केस में एक्सपेक्टेशन ऑफ x जो होगा e to the power mu plus half sigma square and variance of x जो होगा मीन का square e to the power sigma square minus one, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं e to the power two mu plus sigma square e to the power sigma square minus one. और एक चीज समझना, अगर मान लो एल एन एक्स फॉलो करता है normal mu comma sigma square, तो एक्स फॉलो करेगा log normal mu comma sigma square.
अब एक चीज समझो, अगर x log normal follow करता है तो अपने क्या करेंगे, अभी अभी अपने को ऐसे बोलेगा x follows log normal, तो अगर x log normal follow करता है मतलब log x क्या फॉलो करेगा, नॉर्मल। तो log x normal follow करेगा और फिर स्टैंडर्डाइज करेंगे। मैंने log normal से पहले log लगा के नॉर्मल में आना पड़ेगा और फिर स्टैंडर्डाइज करना पड़ेगा। एक सम करेंगे इस पे। लॉग नॉर्मल का देख लो, पीडीएफ थोड़ा हल्का कॉम्प्लिकेटेड है, टेबल बुक में दिया हुआ है, रटने का कोई भी दरकार नहीं है, ठीक है। ये वाला कॉपी कर लो और इसका अपने क्वेश्चन करेंगे। X follows log normal mu comma sigma square, ठीक है। ये वाला पूरा कॉपी हो गया सबका। X follows log normal ten comma four, आपको निकालना है probability x is greater than two lakhs. अब देखो x is greater than two lakhs और x क्या फॉलो कर रहा है, नॉर्मल ना लॉग नॉर्मल, तो पहले दोनों तरफ लॉग लेंगे ताकि नॉर्मल में कन्वर्ट हो, क्योंकि यहां से क्या समझ में आता है ln x will follow what, normal ten comma four है ना, तो probability ln x will be greater than what, ln two lakhs. पहले यहां तक करो। अब log x normal follow कर रहा है, probability z is greater than ln two lakhs minus ten by two, क्योंकि टू स्क्वायर है ना। सॉल्व कर लीजिए कितना आ रहा है, probability z is greater than how much, करो सॉल्व सब लोग, कितना आ रहा है, z is greater than how much, कितना आ रहा है, one point one zero three, one point one zero three. हाँ तो ठीक है। अब जैसे आप देखो आपको वन पॉइंट वन जीरो मिलेगा, वन पॉइंट वन वन मिलेगा, तो इस केस में अपने क्या करेंगे, लीनियर इंटरपोलेशन लगाएंगे। लीनियर इंटरपोलेशन का फॉर्मूला है x minus x one by x two minus x one, f x minus f x one by F x two minus F x one. अब जैसे यहाँ पर देखना, आपको जैसे 1.1 का वैल्यू पता चल जाएगा, 1.11 का वैल्यू पता चल जाएगा, आपको निकालना 1.103 का वैल्यू, ठीक है। अब कैसे नेम करेंगे, this is x one, this is F x one, this is x, अपने को एफ एक्स निकालना है, this is x two and this is what F x two. तो आपको सब पता रहेगा, खाली एफ एक्स नहीं पता रहेगा। Is it okay to all of you? Clear है, यस और नो? ठीक है, कॉपी करके इसको सॉल्व करिए। हाँ, शिवांगी मैम का स्टैट्स बेसिक्स का पूरा क्लास कंप्लीट करना, उसमें जैसे क्या है कि उसमें आगे का डिस्ट्रीब्यूशन भी कराया है, थोड़ा सी टी सिक्स का भी डिस्ट्रीब्यूशन कराया है, वेबुल कराया है, परेटो कराया है, बीटा कराया है, तो वो सब भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कंटेंट बहुत है, सोकिन करने वाला आदमी चाहिए। इसको कॉपी कर लीजिए, अभी, अभी सम्स करेंगे। सब लोग अपना डैशबोर्ड में जाओ, वहां पर बेसिक असाइनमेंट बोल के होगा, बेसिक असाइनमेंट निकालो। दो मिनट का मैं ब्रेक दे रहा हूँ, ठीक है। डैशबोर्ड में जाएगा, बेसिक असाइनमेंट निकालेगा, बेसिक वर्कशीट बोल के होगा, उसका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन वाला सेक्शन में आएगा, उसका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन वाला सेक्शन में आएगा। ये लो कॉपी हो गया क्या? हाँ, उसका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन वाला सेक्शन में आएगा। क्वेश्चन नंबर 67 करेगा और 68 करेगा अभी क्लास वर्क में। चलो चालू करो, दो मिनट का ब्रेक है।
ओके, तो दो क्वेश्चन रिवीजन के और फिर आपका आर का क्लास चालू हो जाएगा। सब लोग लैपटॉप लाए? 68, 67 नंबर पहले देखो। If x follows, अभी क्लास वहाँ चालू मत करना, ऐसे लॉग आउट हो जाएगा, अभी रुक जाओ। हाँ, if x follows gamma 10 comma 10, probability x is greater than L is 0.01। अपने को L का वैल्यू बताना है, ठीक है। ये 68 पहले कर लो, अब लिख दिया हम। बॉस कौन है, ठीक है। सो 20x follows chi square 20, probability 20x greater than L, sorry 20x greater than 20L is what, 0.01, ठीक है। Probability chi square 20 greater than 20L is 0.01। समझा? अरे बोलो हाँ या ना। एनर्जी नहीं है तुम लोग के अंदर, जोश में आओ थोड़ा। X is greater than L, X is greater than L is 0.01, 20x is 20x follows chi square 20, 2 lambda x follows chi square 2 alpha ना। So 20x is greater than 20L। अब काई स्क्वायर में जाइए 20 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में, काई स्क्वायर में जाइए 20 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में, परसेंटेज पॉइंट्स में जाइए, काई स्क्वायर में जाइए 20 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में, परसेंटेज पॉइंट्स में, काई स्क्वायर में जाइए परसेंटेज पॉइंट्स में, 20 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में 1% का वैल्यू देख के बताइए। नालायक, इधर देखो, I am joking, क्या लिखा हुआ है बोर्ड पे? 1% पॉइंट जीरो वन।
तुम समझ नहीं रहे हैं। ये देखो, probability chi square 20 greater than thirty seven point thirty seven point five seven is what, point zero one ना। मैं क्या बोला, 20 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में जाके एक परसेंट का वैल्यू देख के बताओ। 20 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में जाके एक परसेंट का वैल्यू देख के बताओ, तो ये आ रहे हैं। अब कंपेयर करेंगे, अरे हाँ या ना बोलो, तो कंपेयर करेंगे तो क्या आएगा, कंपेयर करेंगे तो क्या आएगा, 37.57 is what, 20 L ना, तो एल का वैल्यू कितना आ रहा है, 1.875। यहाँ तक समझ में आया, यस और नो? अरे बोल ही नहीं रहे तुम लोग, क्या नहीं आया बता इसमें। परसेंटेज पॉइंट्स में जा, जहाँ पर एरिया राइट वाला शेडेड है, परसेंटेज पॉइंट्स में जाके कितना नंबर पेज में है, टेबल बुक का पेज नंबर 169 में जाओ, 20 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम, we के जगह में देखो 20 और 1% में जाके देखो, ठीक है। अब 67 में आइए, claim sizes are normally distributed, so x follows normal कितना, 6000 कॉमा कितना, जल्दी बताओ, 1000 का स्क्वायर। अपने को क्या बोल रहे हैं, probability x is greater than 7500 given it is greater than 6000, so क्या हो जाएगा, probability x is greater than साढ़े सात हजार intersection x is greater than छह हजार divided by x is greater than क्या होता है, A intersection B by PB, साढ़े सात हजार से बड़ा और छह हजार से बड़ा, दोनों में कॉमन क्या होगा, साढ़े सात हजार से बड़ा। अरे साढ़े सात हजार से बड़ा छह हजार से बड़ा, दोनों में कॉमन क्या होगा, तो x is greater than 7500 by probability x is greater than 6000। एक मैं करके दिखा देता हूं, z is greater than साढ़े सात हजार, z is greater than साढ़े सात हजार माइनस कितना आएगा बताइए, हाँ minus six thousand by one thousand. Solve कर लो इसको, Z is greater than 1.5 1.5 नहीं आ रहा है। हाँ 1.5 ठीक है? सिमिलरली उसको सॉल्व कर लेना और आंसर निकाल लेना। पाँच मिनट का ब्रेक है, ठीक है? अभी आपका रूम टू में आर Programming का क्लास है, ठीक है? सर लेंगे। कल जहाँ छोड़े थे कोई भी ऑनलाइन वाला क्लास छोड़ेगा नहीं। पाँच मिनट का ब्रेक ले लो, ठीक है? फाइव फिफ्टी पे आप लोग का क्लास चालू हो जाएगा। पाँच मिनट का ब्रेक कि दस मिनट का? तुम बोलो। दस मिनट का ब्रेक कि पाँच मिनट का? पाँच मिनट पाँच मिनट, दस मिनट, ठीक है। ठीक है तो हम लोग चालू करते हैं क्लास फाइव फिफ्टी फाइव पे, ठीक है? दस मिनट का ब्रेक है। ओके, आज के लिए इतना ही। कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन कंप्लीट है। Thank you.